नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। भारत माँ के लाल कहूँ या भारत के उद्योग समाज को, उद्योग जगत को एक नई क्रांति देने वाले, नई दिशा देने वाले, या सीधे सीधे ये कह दें कि उद्योग जगत के नवशिल्पीकार भारत माता के लाल रतन टाटा, रतन नवल टाटा, जिनका कल देर रात देहावसान हो गया, जिनका कल देर रात निधन हो गया, छियासी साल की उम्र में रतन टाटा ने अपनी अंतिम सांस ली। जीवन के अंतिम समय में कुछ समय अस्वस्थ रहे पद्म भूषण रतन टाटा, पारसी समाज से आने वाले रतन टाटा। रतन टाटा के बारे में काफ़ी जानकारी मेरी सहयोगी भूमिका ने आपको इस वीडियो में दी थी, जिसमें आप देख सकते हैं। रतन टाटा के निधन पर पूरे देश के अंदर शोक की लहर है। महाराष्ट्र और झारखंड जैसे इन दो बड़े राज्यों में, क्योंकि इन दोनों राज्यों के अंदर रतन टाटा का बड़ी नज़दीकी थी, इन दोनों राज्यों के अंदर राजकीय शोक का ऐलान किया गया है। रतन टाटा की मौत के बाद में एक बात पर विशेष चर्चा चल रही है कि रतन टाटा का अंतिम संस्कार किया जाएगा। अंतिम संस्कार यानी कि जो हिंदू रीति है, सनातन रीति है, वैदिक रीति है, जिसके अंदर शव का अंतिम संस्कार किया जाता है, दाह संस्कार किया जाता है, जिसके अंदर पहले एक प्रक्रिया थी, आज भी है, आज भी छोटे शहरों में या गांवों में आप जाएंगे या बड़े शहरों के अंदर भी लकड़ी के साथ किया जाता है, लेकिन कुछ स्थानों पर इसको अब इलेक्ट्रिक शव दहन वाली जो प्रक्रिया है उससे पूरा किया जाता है। रतन टाटा को इलेक्ट्रिक शव दहन के साथ में उनका अंतिम संस्कार होगा। रतन टाटा जिस समाज से आते हैं, पारसी समाज, जिसकी पूरे विश्व के अंदर एक गिनी चुनी संख्या है। अगर मैं आपको भारत की कहूं तो भारत के अंदर मुख्यतः मुंबई के अंदर है और इसके साथ साथ भारत में पारसी समाज के लोग लगभग 50 से पचपन हज़ार के आसपास इनकी आबादी है। पारसी समाज के जो बड़ी हस्ती हुई हैं, बड़ी विभूति हुई हैं, उसमें आप प्रमुख नाम लिख सकते हैं इंदिरा गांधी, स्वर्गीय इंदिरा गांधी, भारत की प्रधानमंत्री, उनके पति स्वर्गीय फिरोज गांधी का। फिरोज गांधी भी पारसी समाज से थे। रतन टाटा का जिस प्रक्रिया के साथ में, जिस रीति के साथ में अंतिम संस्कार किया जाएगा, हालांकि पारसी रीति रिवाज जो है वो भी किए जाएंगे, लेकिन इसके साथ जो उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा, इससे पहले भी कई बड़े पारसी समाज की विभूतियों के अंतिम संस्कार अग्निदहन की प्रक्रिया से ही हुए हैं। फिरोज गांधी भी बड़ा नाम है जिनका अंतिम संस्कार अग्नि संस्कार के साथ किया गया था, यानी कि जिनका दाह संस्कार किया गया था। पारसी समाज के अंदर जो पुरानी प्रथा है, पुरानी रीति है अंतिम संस्कार की, उसको दखमा कहा जाता है। दखमा का एक दखमा की एक प्रक्रिया है कि साइलेंस ऑफ टॉवर होते हैं पारसी समाज के हर बड़े शहर के अंदर, मुंबई के अंदर है।
साइलेंस ऑफ टावर पर यदि किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है जो पारसी समाज के होते हैं, उनके शव को नहला धुला करके और साइलेंस ऑफ टावर पर रखा जाता है और वहाँ पर मांसाहारी जो पक्षी होते हैं, इस प्रक्रिया को जो दखमा है, जिस प्रकार से अंतिम संस्कार की प्रक्रियाएं हैं हिंदू समाज के अंदर, वैदिक समाज के अंदर, सिख समाज के अंदर दाह संस्कार किया जाता है। मुस्लिम समाज के अंदर और क्रिश्चियन समाज के अंदर शव को धरती में दफनाया जाता है। और अगर पारसी समाज की मैं कहूँ जिसको दखमा कहा जाता है, इसका मतलब होता है कि आकाश में उनका अंतिम संस्कार खुले में। शव को जब जब मृत्यु हो जाती है, शव को नहला धुला करके खुले में साइलेंस ऑफ टावर पर रखा जाता है और वहाँ पर जो सूर्य की रोशनी, सूर्य की किरणें और इसके साथ साथ जो मांसाहारी पक्षी होते हैं, खासकर गिद्ध प्रजाति के, वो उस शव को, उसके मांस को खाते हैं और ये प्रक्रिया पूरी होती है। फिरोज गांधी के बारे में आपको मैं बताऊं तो जब फिरोज गांधी जीवित थे तो उनको पारसी समाज का जो दाह संस्कार की या अंतिम संस्कार की जो प्रक्रिया थी ये पसंद कम थी और अपने दोस्तों में उन्होंने कई बार जिक्र किया था और इसके चलते फिरोज गांधी का अंतिम संस्कार किया गया था। सोलह वर्ष के थे राजीव गांधी उस समय, स्वर्गीय राजीव गांधी, जब फिरोज गांधी का निधन हुआ था और उनका अंतिम संस्कार किया गया। और अब जब बात आ जाती है भारत के इस प्रमुख उद्योगपति, उद्योग जगत की एक बड़ी हस्ती रतन नवल टाटा के निधन की और उनके अंतिम संस्कार की, तो जिस समय आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस समय उनके अंतिम संस्कार की प्रक्रियाएं पूरी हो रही होंगी। रतन टाटा के अंतिम संस्कार में 200 के आसपास लोग शामिल होंगे। उनका अंतिम संस्कार जो पारंपरिक नीति रीति है दखमा, उसकी बजाय दाह संस्कार के साथ किया जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ ही जो पारसी रीति रिवाज हैं उनको भी पूरा किया जाएगा। उनके शव को सबसे पहले रखा गया अंतिम दर्शन के लिए मुंबई के अंदर, और अंतिम संस्कार उनका मुंबई के वर्ली, मुंबई के वर्ली में होगा, जो पारसी शमशानी है। सबसे पहले उनके जो पार्थिव देह है, उनका जो शरीर है, उसको प्रार्थना हॉल में, प्रार्थना सभा में रखा जाएगा, प्रेयर हॉल में रखा जाएगा। प्रेयर हॉल में लगभग मैंने आपको बताया कि 200 लोगों की मौजूदगी रह सकती है, उनको परमिशन है। ये जो सारी प्रक्रिया है लगभग एक घंटा चलेगी। इसके अंदर 45 मिनट तक पारसी रीति रिवाज के हिसाब से रतन टाटा की आत्मा की शांति के लिए प्रेयर होगी, प्रार्थना की जाएगी। प्रार्थना हॉल में जो प्रार्थना सभा होगी उसके अंदर पारसी रीति रिवाज के हिसाब से गेह सारनू पढ़ा जाएगा। एक ये प्रक्रिया है शांति सभा की, और उस प्रक्रिया के तहत शव पर यानी कि उसके मुंह पर एक कपड़े का टुकड़ा रखा जाता है और ये प्रार्थना सभा होती है जिसको गेह सारनू कहा जाता है। उसके बाद में एहनावेती होती है। एहनावेती भी एक यही प्रक्रिया है पारसी समाज की प्रार्थना सभा के लिए। जैसे अब अगर वैदिक समाज में जाए तो वहाँ पर गायत्री मंत्र, इसके साथ साथ शांति पाठ किए जाते हैं। तो हर समाज की, हर जाति धर्म की अपनी अपनी प्रक्रियाएं हैं। और जो रतन टाटा का जो अंतिम संस्कार होना है उसमें जो उनकी पारसी रीति रिवाज के अनुसार बाकी सारी प्रक्रियाएं होंगी, लेकिन दखमा की जगह उनके शव का अंतिम संस्कार किया जाएगा, अग्नि संस्कार होगा। यानी कि जो मैंने आपको बताया कि पार्थिव शरीर को इलेक्ट्रिक अग्निदाह में रखा जाएगा और इसके साथ ही अंतिम संस्कार की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। अब बात आ जाती है कि जो दशकों पुरानी, सदियों पुरानी जो परंपरा है पारसी समाज की, जिसके अंदर की शव को मृत्यु के बाद में शव को दखमा प्रक्रिया के तहत जो अंतिम संस्कार किया जाता है, जिसके अंदर की साइलेंस ऑफ टावर पर रखा जाता है और वहाँ पर जो मांसाहारी पक्षी होते हैं उसके भोजन के लिए, ग्रास के लिए मृतक शरीर को छोड़ा जाता है। इसके पीछे कारण बताया जाता है कि पारसी समाज के जो कई शिक्षित युवा हैं उनको ये प्रक्रिया पसंद नहीं आती। वो समझते हैं कि शव को इस प्रकार से, क्योंकि गिद्ध प्रजाति की संख्या भी बड़ी तेजी से घट रही है। एक रिसर्च बताती है कि गिद्ध प्रजाति के जो पक्षी हैं, मांसाहारी पक्षी हैं, लगभग निन्यानवे फीसद तक कम हो चुके हैं। और जब दखमा के तहत शव को रखा जाता है, अगर गिद्ध प्रजाति के पक्षी नहीं होते या मांसाहारी पक्षी वहाँ पर नहीं पहुँच पाते, तो कई दिनों तक शव यूं ही खुले में रह जाता है। और जिसके चलते इसको आप एक समझ सकते हैं कि पारसी समाज शायद ये समझता हो कि ये अब जो उनकी रीति रिवाज है ये कुरीति बनती जा रही है, इसके तहत बाकी सभी प्रक्रियाएं वही रहती हैं जो उनके समाज की हैं, चाहे जिसके अंदर एहनावेती है और चाहे प्रार्थना सभा है, पैंतालीस मिनट की जो प्रक्रिया है सारी वो होती हो, लेकिन इसके साथ ही पारसी समाज के लोग अपने शवों का अब अंतिम संस्कार करने लगे हैं। आपको यहाँ एक बात बताना बहुत ज़रूरी है कि जो मैं आपको बता रहा था पारसी समाज की जनसंख्या 2011 की जो जनगणना थी उसके हिसाब से लगभग एक लाख की संख्या थी और जो लगभग 2024 में अब लगभग 50 से पचपन हज़ार रह गई है। और बताते हैं कि आने वाले समय में पारसी समाज की ये संख्या और भी कम हो सकती है। तो ये एक प्रक्रिया थी, लेकिन इसके साथ साथ पूरे देश के अंदर शोक की लहर इसलिए है कि रतन टाटा, रतन नवल टाटा एक ऐसी शख्सियत थे, एक ऐसे आप उनको महापुरुष कह सकते हैं, ऐसे व्यक्तित्व थे, ऐसे कृतित्व थे कि जिन्होंने देश सेवा को सबसे पहले और सबसे प्रारंभिक उसमें रखा। इसके साथ साथ नर सेवा नारायण सेवा का जो एक प्रकल्प है उसको भी पूरा करने में रतन टाटा सबसे आगे रहते थे। माना जा सकता है कि रतन टाटा की जो इनकम थी उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा सामाजिक कार्यों में लगा करता था। रतन टाटा ने अपनी जो उनकी सारा जो साम्राज्य कह सकते हैं, उद्योग जगत में उनकी जो पकड़ है, उसको उन्होंने अपने अंतिम क्षणों तक कायम रखा। और ये व्यक्तित्व, ये चरित्र, ये कृतित्व और इतने बड़े विलक्षण प्रतिभा के धनी रतन टाटा जिस प्रकार से जिए उसी प्रकार से उन्होंने अपने शरीर का त्याग कर दिया। आज के इस कार्यक्रम में हम स्वर्गीय रतन टाटा को Desh Rojana परिवार की तरफ से भी श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि ऐसी शख्सियत फिर से आए।
आप कितने सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।